So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टाटा के आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो वीडियो की शुरुआत हम टाटा स्टील के साथ आज करेंगे, क्योंकि टाटा स्टील में यहाँ पर मर्जर से रिलेटेड काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है। तो पहले अगर न्यूज़ को डिस्कस में करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो Tata Steel shares in news as merger with the tin plate company of India operative from today. तो यहाँ पर अगर देखें तो आज टाटा स्टील के लिए काफ़ी बड़ा दिन रहा है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें जो मर्जर की डेट अनाउंस हुई थी 19 जनवरी, कंपनी यहाँ पर जो एनसीएलटी का अप्रूवल तो मिल गया था, बट यहाँ पर अगर देखें कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, कुछ कॉपीड होती है, फाइल्स होती हैं, उन्हें यहाँ पर सर्टिफाइड करना होता है। जो सर्टिफाइड कॉपी होती है वो यहाँ पर देना होती है एनसीएलटी को, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं जो टाटा स्टील है आज से टोटली ऑपरेटिव यहाँ पर करेगा यहाँ पर टिन प्लेट कंपनी को। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर सामने आ रही है। और बिल्कुल आज अगर देखें उन्होंने वो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर हैंड ओवर कर दिए हैं किसे, तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर एनसीएलटी की, तो एनसीएलटी को ये हैंड ओवर कर दिए हैं। तो आज की ये बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है टीसीआईएल। यहाँ पर अगर देखें ऑफिशियली अब टाटा की टाटा की जो कंपनी है वो यहाँ पर मर्ज होने वाली है टाटा स्टील में, तो ये फाइनल हो गया है, ठीक है। रिकॉर्ड डेट की अगर मैं बात कर लूँ तो रिकॉर्ड डेट तो 19 जनवरी है, 19 जनवरी 2024। इसके लिए रिकॉर्ड डेट का अप्रूवल तो कब से हो गया था, तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर ए भी हमें नजर आती है। तो बिल्कुल 19 तारीख से पहले एक बड़ा धमाका यहाँ पर हुआ है टाटा स्टील में। और आज तो शेयर में अगर देखो आप तो मॉर्निंग में स्टॉक में एक सडन एक फॉल देखने को मिला और स्टॉक गिरता ही गया, बट इसने 134 के अराउंड तक एक सपोर्ट लिया और 134 से स्टॉक ने एक रुपये के अराउंड तक की एक रिकवरी बता दी और 135 के अराउंड तक की क्लोजिंग यहाँ पर इसने दे दी। और एट द एंड अगर देखा जाए तो स्टॉक ने 30 पैसे तक की ही गिरावट आज बताई। पाँच दिन में एक, एक रुपये अस्सी पैसे स्टॉक बढ़ा है और वही एक महीने की बात करें तो एक रुपये साठ पैसे तक स्टॉक में गिरावट नज़र आती है और छः महीने की बात करें तो सत्रह रुपये पच्चीस पैसे स्टॉक में अच्छी बढ़त देखने को हमें मिलती है। तो एक बड़ी न्यूज़ आज सामने देखने को हमें मिलती है।
टाटा स्टील में। और यहाँ पर वॉल्यूम भी अगर आप देखोगे तो चार करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। और एस्टरडे भी चार करोड़ का ही ट्रेड वैल्यू हमें देखने को यहाँ पर मिला था। और वही बात कर ले जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में भी आप देखोगे तो 100 परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में बाय करने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है। ठीक है, लेवल्स इंपॉर्टेंट है तो लेवल्स को भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल टाटा स्टील के कौन से आईएमपी लेवल्स हैं जिनके ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए, तो उन लेवल्स को यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। एक मिनट गाइस, यहाँ पर थोड़ा लोड हो रहा है। तो बिल्कुल टाटा स्टील के ऊपर हम आ जाते हैं और पहले हम डिस्कस करेंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर कि शेयर में पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर कौन से लेवल्स हैं जिनके ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। तो कल भी कुछ आईएमपी लेवल्स के ऊपर हमने यहाँ पर डिस्कशन किया था कि टाटा स्टील में कुछ आईएमपी लेवल्स हैं जिनके ऊपर आपको फोकस रखना चाहिए। और आज अगर आप देखोगे तो थर्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड तक की यहाँ पर इसने क्लोजिंग यहाँ पर बताई है। और जो यहाँ पर मैंने बताया था आपको कि एक राइजिंग वेज टाइप चैनल भी स्टॉक में बन रहा है। और राइजिंग वेज टाइप चैनल की अगर मैं बात कर लूँ तो बेसिकली ये एक बियरिश पैटर्न होता है, ठीक है। मैंने ये चीज़ कल भी कही थी कि जो ये जो पैटर्न होता है एक बियरिश पैटर्न होता है। और एग्जैक्टली यहाँ पर आप देखोगे तो इस पैटर्न में बिल्कुल अपसाइड डाउन मोमेंटम हमने देखे थे। और कल मैंने बताया था कि ऊपर से एक रेजिस्टेंस ये फेस कर रहा है तो यहाँ से एक फॉल आ सकता है। एग्जैक्टली यहाँ पर फॉल आया, ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक ने सस्टेन करके सीधा एक फॉल बता दिया। हालांकि एक रिकवरी भी आई बट शेयर में गिरावट भी हमने देखी। तो अगर गिरावट जो है वो कंटिन्यू भी अगर रहती है तो स्टॉक सीधा डाउन साइड की ओर आएगा। बट कल के लिए मैं आपको और इम्पोर्टेंट चीज़ें अगर बताऊँ तो यहाँ पर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं ये इस पर्टिकुलर लेवल का ब्रेकआउट ले रहा है, तो ये ज़्यादा यहाँ पर इफेक्टिव तो नहीं रहेगा, बट एक सपोर्ट यहाँ पर है शेयर के लिए, तो इस चीज़ का ध्यान रखो, एक ब्रेकआउट ले सकता है। और अगर ये कंटिन्यू रखता है, अपनी बढ़त जो है कंटिन्यू रखता है और इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है तो शेयर में यहाँ से एक अच्छे जंप भी हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है क्योंकि ये लेवल काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट रहा है पिछले कुछ टाइम से, क्योंकि इस लेवल से गिरावट रही, इसीलिए ये लेवल ब्रेक होना इंपॉर्टेंट है। और डाउन साइड की ओर सपोर्ट ए वाला लेवल इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर गिरता भी है तो यहाँ पर सपोर्ट लेगा क्योंकि यहाँ पर ये ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है। तो इन लेवल्स के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा शेयर जो है Tata power company. Tata power की अगर मैं बात कर लूँ तो एक बेहतरीन स्टॉक है। स्टॉक में मॉर्निंग में गिरावट देखने को मिली, बट स्टॉक ने बाद में एक रिकवरी बताई।
यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये तीन सौ चौपन रुपये के अराउंड आ गया था दस बजे के अराउंड। वही अगर देखें तीन सौ चौपन से स्टॉक ने यहाँ से एक अच्छी बढ़त बताई और बढ़ते बढ़ते स्टॉक यहाँ पर सीधे बिल्कुल एक बड़े लेवल तक पहुँच गया। तीन बज के तीस मिनट तक यहाँ पर इसने चार रुपये सत्तर पैसे की यहाँ पर रिटर्न दे दिया और तीन सौ अट्ठावन रुपये सत्तर पैसे पे इसने क्लोजिंग दे दी। पिचानवे पैसे की ओवरऑल बढ़त हमें आज देखने को मिलती है। पाँच दिन में सोलह रुपये शेयर बढ़ा है और एक महीने में इक्कीस रुपये और छः महीने में एक सौ पैंतीस रुपये। तो रिटर्न की भी अगर मैं बात कर लूँ तो रिटर्न अच्छे हैं। तो दस GIGA WATT का यहाँ पर एक बड़ी डील साइन हुई है। तो यहाँ पर हमें सिर्फ ये पता था कि सत्तर हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट हो रहा है, TATA POWER की ओर से किया जा रहा है और ये इन्वेस्टमेंट यहाँ पर किया जाना है तमिलनाडु में, ठीक है। इतनी चीज़ें हमें पता थी। तो यहाँ पर वो कितना वॉट का ये ऑर्डर होगा, तो यहाँ पर अगर देखें दस GIGA WATT का इनका प्लान है। It plans to come up with ten gigawatt solar and wind units in Tamil Nadu over a period of five seven years. तो आने वाले सात से पाँच, पाँच से सात सालों के बीच बीच ये दस GIGA WATT के अराउंड तक का इनका प्लान है। कितनी यूनिट यहाँ पर है वहाँ पर जनरेट करने वाले। बिल्कुल ये आज ही की एक बड़ी न्यूज़ है। और TATA POWER और अडानी मिलकर ही लगभग six point sixty four trillion funding यहाँ पर होगी। तो एक बड़ी न्यूज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर इस स्टॉक में लास्ट मोमेंट पे एक अच्छी बढ़त हमें देखने को यहाँ पर मिली है। इसके लेवल्स भी इंपॉर्टेंट है, तो लेवल्स को भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो हम आ जाते हैं TATA POWER के ऊपर। तो TATA POWER के लेवल्स यहाँ पर हम देखें, उससे पहले अगर बात कर ले अगर इसके वॉल्यूम की, कि वॉल्यूम किस तरीके से शेयर में काम कर रहे हैं और हमें यहाँ पर अगर आप देखोगे जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं वो किस तरीके से हैं। तो पहले वॉल्यूम की अगर बात कर लें तो एक करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को मिलता है। एस्टरडे भी दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू था। वॉल्यूम आज भी अच्छा रहा। और वही अगर देखें स्टॉक में ओवरऑल जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं उनमें भी हंड्रेड परसेंट लोगों की ओर से बाय करने के लिए कहा जा रहा है। तो इस चीज़ के ऊपर भी आप फोकस यहाँ पर कर सकते हो। तो यहाँ पर TATA POWER के लेवल्स क्या कहते हैं, तो लेवल्स के ऊपर भी हम यहाँ पर एक बार फोकस कर लेते हैं। एक मिनट गाइस, यहाँ पर फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हमने कल डिस्कस किया था एक लेवल, और इस लेवल के हिसाब से स्टॉक में ब्रेकडाउन आया, बट जो सपोर्ट की मैंने बात की थी एग्जैक्ट उस पॉइंट पे इसने सपोर्ट भी यहाँ पर ले लिया और ऊपर से इस लेवल को भी इसने काफ़ी अच्छी तरीके से ब्रेक किया, ठीक है। और ब्रेक करने के बाद स्टॉक ने सस्टेन भी कर लिया है। कल हमने बात किया था कि एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न शेयर में बन रहा है, इस लेवल पे इसने काफ़ी टाइम सपोर्ट लिया और अगर यहाँ से ब्रेकडाउन आता है तो स्टॉक में यहाँ से एक बड़ी गिरावट आएगी और शेयर में यहाँ से एक सपोर्ट आ सकता है। एग्जैक्टली वो चीज़ हमने देखी।
डाउन साइड की ओर से दोबारा ऑलरेडी इसने सपोर्ट लिया था और अगेन आज भी इसने यहाँ पर सपोर्ट ले लिया और यहीं पर से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सस्टेन करके धीरे धीरे ऊपर की ओर जा रहा है। तो कल भी हमें उम्मीद है कि ये ऊपर की ओर ही जाएगा, बट कल के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जिनके ऊपर आपको यहाँ पर फोकस करना चाहिए। तो ये जो मैं अभी जो लेवल बना रहा हूँ कि इस लेवल से हमने कहीं ना कहीं गिरावटें देखी है और बिल्कुल एग्जैक्ट यहाँ पर आप देखोगे आप खुद को भी समझ में आ जाएगा कि ये शेयर इस पॉइंट से गिरावट रही है, ठीक है। यहाँ से गिरा और यहाँ पर से भी गिरावट रही और आज भी इस लेवल को ये ब्रेक नहीं कर पाया। तो कल अगर इसने इस लेवल को ब्रेक किया तो स्टॉक में और एक अच्छा मोमेंटम नज़र आ जाएगा। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप फोकस रख सकते हो। सो, काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली हैं इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इनका एनालिसिस करना मत भूलना। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.